Dear viewers, Vande Mataram to all of you. And आपका हमारे चैनल यानी आपके channel English study with R N में स्वागत है। आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को देखिएगा ज़रूर और पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी करते रहिएगा। और जहाँ भी ना समझ में आए वहाँ पर आप कमेंट्स में पूछ भी सकते हैं। तो हम चलते हैं आगे। आप पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं Voice. Voice के हमने अफर्मेटिव sentence और निगेटिव sentence के जितने भी sentences हैं उनको हमने यहाँ पे पढ़ा और सीखा। अब चल रहे हैं आगे। आगे कौन सा sentence आ रहा है हमारा? आगे हमारा है the passive voice of interrogative and interrogative sentence. Interrogative sentence और INTERROGATIVE sentence को मैं समझा चुकी हूँ, उनको मैं समझा चुकी हूँ, बट इनके अब हम passive voice पढ़ेंगे। इनका जो भी passive voice है उसे हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं हम कि देखिए, चलने से पहले एक छोटा सा, एक छोटा सा हम कोट्स बोलते हैं, आपके लिए है हमारे लिए भी है, कि खुदी को कर बुलंद इतना, खुदी को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है, बता तेरी रज़ा क्या है। यानी कि या आप अपनी मेहनत के बल पर इतना इतना आगे बढ़ जाएं, इतना मेहनत करें, इतना हार्ड वर्क करें कि ईश्वर आपसे खुद पूछे कि तुझे क्या चाहिए, तुझे क्या चाहिए, अब तू बता। तो हमारा कहने का तात्पर्य यही है कि हम सबको इतनी मेहनत करनी चाहिए कि कभी किसी के सामने किसी भी प्रकार की कोई भी आवश्यकता हो तो हमें मांगना ना पड़े, हम अपने आप को उतना सक्षम बना लें। इन्हीं शब्दों के साथ चलते हैं। हम आपको बताने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की passive voice. हमारा ऊपर का टॉपिक जरूर देखिएगा आप, passive voice of intro interrogative and interrogative sentence दोनों के हम बताएंगे। तो चलते हैं हम पहले प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में। आप जानते हैं इसके active में, इसके active voice में क्या, INTERROGATIVE में क्या लगता है, सबसे पहले देख लेंगे आप। Active, active में लगता है do and does, ठीक। लेकिन जब हम passive बनाएंगे, passive में, passive में क्या लग जाना है, is, R am, is R M, ये चीज लगना है। तो अब आपको एक्टिव के लिए डू डज लगा होता है, पैसिव के लिए ये चीज लग जाना है वाक्य के सेंटेंस के प्रारंभ में। तो एक हम सेंटेंस लेते हैं, एक सेंटेंस लेते हैं, फिर उसका स्ट्रक्चर बनाते हैं। एक्टिव का सेंटेंस है, एक्टिव का सेंटेंस, सेंटेंस क्या है, do they play cricket and question mark, do they play cricket. अब इस सेंटेंस को हमें चेंज करना है passive voice में, इस टेंस को हमें चेंज करना है passive voice में। तो अफर्मेटिव में भी और निगेटिव में भी हमने बताया कि सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाना। मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म सब में रहता है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म सब में रहता है। बाय नए ऑब्जेक्ट के पहले हम बाय लगाते हैं। तो स्ट्रक्चर चलते हैं हम, स्ट्रक्चर हमारा देखेंगे आप, स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में अब हम क्या अप्लाई करेंगे, is R am, is R am. तो सबसे पहले हम लिखेंगे इज आर एम प्लस, अब क्या करना है हमको, ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट करना है। यहाँ पे ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट, थोड़ा सा ही अंतर आना है, बाकी एक्सिलरी वर्ब्स में कहीं भी कोई भी चेंजिंग नहीं है। तो ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट, फिर इसके बाद अब चूँकि ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट आ गया तो फिर अब हम मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म करेंगे, फिर बाय करेंगे, फिर यहाँ पे क्या करेंगे, subject, subject to, to object, और ये क्वेश्चन मार्क तो रहेगा ही, क्वेश्चन मार्क रहेगा। इसका पैसिव बनाना है, इसका पैसिव बनाना है तो पैसिव देखेंगे आप, इसका पैसिव कैसे बनाएँगे, डू दे प्ले क्रिकेट, है ना। तो अब चूँकि क्रिकेट हमारा यहाँ पे क्या हो गया है, ये क्रिकेट जो हुआ है ये सब्जेक्ट बन जाएगा, क्या बन जाएगा, सब्जेक्ट। और इस, इसमें क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, है क्या ऑब्जेक्ट, लेकिन बनाना क्या है, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट जब बनाना है तो according this rule, according this structure we apply, क्या करेंगे यहाँ पे हम, क्रिकेट सिंगुलर फॉर्म में है इसलिए यहाँ पे हम लगाएँगे is, is cricket, is cricket. फिर अब चूँकि ये भी आ गया, इतना चीज हमारा आ गया, इज क्रिकेट, मेन वर्ब ढूंढेंगे इसमें वर्ब कौन सा लगा हुआ है, प्ले, तो प्ले का क्या हो जाना है, प्लेड बाय, किसके द्वारा किया जाना है यहाँ पे देख लेंगे, दे, दे का देम, And question mark, and question mark. आपको ये sentence अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसी sentence में हम आपको बता देते हैं, इसी sentence में आपको बताते हैं INTERROGATIVE। INTERROGATIVE, INTERROGATIVE के लिए आप, आप देखते चलिएगा, कोई भी चेंजिंग नहीं है, थोड़ा सा इसी sentence में, इसी sentence में बताते हैं। तो do they not, यहाँ पे आ जाएगा निगेटिव के लिए, यहाँ पे नॉट आ जाएगा। Do they not play cricket, do they not play cricket. अब इसमें क्या करना है, सब्जेक्ट और इनके बीच में यहाँ पे हम अब नॉट लगा देंगे, यहाँ पे नॉट लगाएँगे। स्ट्रक्चर में देख लेंगे is R M object to subject और मेन वर्ब के बीच में नॉट लगाएँगे, सब्जेक्ट और इसके बीच में हम नॉट लगाएँगे, इस चीज को ध्यान देंगे आप। अब इसका हम passive जब बनाएँगे, ये जो हमारा passive बना हुआ है तो passive भी हमारा चल रहा है इज क्रिकेट नॉट, यहाँ पे अब आ जाएगा not played by them, not played by them. इतना सा ही चेंजिंग होना है और ज़्यादा कुछ चेंजिंग नहीं किया जाना है। तो अब हम चलते हैं आगे नेक्स्ट sentence, यानी कि नेक्स्ट प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस को बताने। तो चलिए चलते हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के बारे में जाने। तो आप जानते हैं, हमारे आप बोर्ड को जरूर देखिए। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में उसके active में आप जानते हैं कि is R M plus main verb का I N G form लगता है, मेन वर्ब का I N G form लगता है। तो जब हम इसकी passive बनाएँगे तो passive में is R M तो रहेगा, प्लस उसके साथ में क्या आ जाना है, बीइंग आ जाना है। Is R M रहेगा, उसके साथ में बीइंग आ जाना है। बट बीइंग का प्रयोग कहाँ पे होगा, बीइंग का प्रयोग होगा सब्जेक्ट और मेन वर्ब आगे आएगा उसके बीच में, मेन वर्ब और उसके बीच में होना है, यानी कि is R M के बाद में हम सब्जेक्ट लगाएँगे, उसके बाद ही इनका यूज करेंगे। तो एक sentence देख लेंगे, is wood cutter cutting trees, is wood cutter cutting trees. एक sentence है जो sentence है हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का INTERROGATIVE sentence, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का INTERROGATIVE sentence है is wood cutter cutting trees, क्या लकड़हारा लकड़ी काट रहा है। तो इसका अब हमें passive बनाना है कि क्या लकड़हारे के द्वारा लकड़ी काटी गई, सॉरी पेड़ काटा गया, क्या लकड़हारे के द्वारा पेड़ काटा गया। ऐसे sentences भी आते हैं, ट्रांसलेशन के लिए भी आते हैं, तो ये passive के होते हैं, आप ध्यान देंगे। तो अब इसका हम सबसे पहले स्ट्रक्चर देखेंगे। तो स्ट्रक्चर के लिए सबसे पहले आपको पता है कि INTERROGATIVE sentence है और INTERROGATIVE कौन सा है, सिंपल है, जिसका आंसर हमें यस या नो में प्राप्त होता है। तो इसकी स्टार्टिंग भी एक्सिलरी वर्ब से होती है, इसलिए इसके passive के लिए भी एक्सिलरी वर्ब से ही लगाएँगे।
तो इसके लिए देखेंगे आप is are am according to subject सबसे पहले अप्लाई करेंगे, फिर सब ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट जो हमारा इसमें ऑब्जेक्ट होगा उसको सब्जेक्ट बनाएंगे, फिर बीइंग, फिर मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म वही पार्ट पास्ट पार्टिसिपल, फिर बाय अप्लाई करेंगे और इसके बाद सब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट का यूज किया जाना है। तो स्ट्रक्चर आपको समझ में आ गया होगा। जब स्ट्रक्चर समझ में आ गया तो हम चलते हैं इसका पैसिव बनाने। तो पैसिव देखेंगे आप, पैसिव में सबसे पहले ट्री को हमने क्या किया, ट्री को यहाँ पे ये देखिए हमने क्या बनाया, सब्जेक्ट बनाया। ट्रीज, ट्रीज हमारा प्लूरल फॉर्म में इसलिए आर अप्लाई किया। Are trees being cut, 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 cut का थर्ड फॉर्म कट ही होता है, थर्ड फॉर्म भी कट होता है, कट कट कट, तो cut by wood cutter, cut by wood cutter. एक बार और देखेंगे, are trees being cut by wood cutter, are trees being cut by wood cutter, ये हुआ आपका passive voice, ये हुआ passive voice इस sentence का। अब इसी sentence में आपको हम बता देते हैं INTERROGATIVE SENTENCE का। INTERROGATIVE का देखेंगे तो INTERROGATIVE के लिए भी आप एक्सोलरी वर्ब्स जो हमारा लग रहा है, एक्सोलरी वर्ब्स जो लगा है तो यही रहना है। अब हो क्या जाना है, ध्यान, ध्यान आपको ये देना है कि सब्जेक्ट और बीइंग के बीच में नॉट लग जाना है। सब्जेक्ट और बीइंग के बीच में स्ट्रक्चर में देखेंगे सब्जेक्ट और बीइंग है, यहाँ पे नॉट लगेगा। और इसी तरह से हमारा is wood cutter not cutting wood, यहाँ पे हम नॉट लगा देंगे इसके नेगेटिव फॉर्म के लिए। इसके नेगेटिव फॉर्म के लिए is wood cutter not cutting trees, is wood cutter not cutting trees. तो इसका आप पैसिव क्या हो जाएगा, स्ट्रक्चर एक बार और मैं पढ़ देती हूँ, ध्यान रहे ताकि आपको। Is are am object to subject, फिर नॉट, फिर बीइंग, फिर मेन वर्ब का third form by plus subject to object. तो आर ट्रीज बीइंग नॉट, तो आर ट्रीज नॉट यहाँ पे not being cut by wood cutter. एक बार और देखेंगे, are trees not being cut by wood cutter. तो इस तरह से आपका प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस का INTERROGATIVE और INTERROGATIVE SENTENCE का पैसिव कैसे बनाया जाता है और वो आपको समझ में आ गया। तो चलते हैं अब आगे हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस को पढ़ने। तो अब चलते हैं हम present perfect tense. Present perfect tense जानते हैं आप कि इसके ACTIVE VOICE में हैज और हैव दो, दो एक्सिलरी वर्ब्स सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लगती है और मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। तो पैसिव में क्या लगाएंगे? पैसिव में लगाने के लिए हम has have subject plus been, यानी कि एक्चुअली हम बना कौन सा रहे हैं, INTERROGATIVE। तो INTERROGATIVE के लिए सब्जेक्ट, ये जो हमारा ऑक्सिलरी वर्ब्स है इसके और बीन के बीच में अब हम सब्जेक्ट लगाएंगे, यानी कि आपका लगना हैज़ बीन और have been है, बट जब हम INTERROGATIVE SENTENCE में है तो INTERROGATIVE के लिए हम इस तरह का स्ट्रक्चर जरूर बनाएंगे। तो अब देखते हैं, हम एक sentence ले लेते हैं। किसका sentence लेते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का ACTIVE VOICE। Present perfect tense का active, यानी कि हम उसका sentence लेके चलते हैं तो sentence देखेंगे आप, has teacher taught you, has teacher taught you, क्या शिक्षक आपको पढ़ा चुके हैं, क्या शिक्षक आपको पढ़ा चुके हैं। तो passive क्या होगा? क्या, क्या शिक्षक के द्वारा आपको पढ़ाया गया है, क्या शिक्षक के द्वारा आपको पढ़ाया गया है। तो इसका ट्रांसलेशन, इसका ट्रांसलेशन ही passive कहलाता है। तो इसके ट्रांसलेशन में देखेंगे, सबसे पहले स्ट्रक्चर बताएंगे। तो स्ट्रक्चर के लिए हम चलते हैं, हैज है पहले वही बता दिया गया है, फिर सब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट आना है वो अप्लाई किया, फिर बीन लगाएंगे हम, मेन वर्ब का third form by an object को सब्जेक्ट टू ऑब्जेक्ट बना करके, बाकी का बाकी रूल सेम है, सेम बिल्कुल चेंजिंग होता है आपका, तो यहाँ चेंज हो रहा है कि कहाँ पर हम इसे लगाना है। तो शुरू का शुरू जरूर देखते चलेंगे आप और समझते भी रहिएगा। तो अभी हम इसका बनाना है, इसका हमें बनाना है passive। तो इसके passive के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे कि जैसा हमारा ऑब्जेक्ट होगा, ऑब्जेक्ट को जब सब्जेक्ट बनाएंगे तो उसके अकॉर्डिंग हम ऑक्सिलरी वर्ब्स लगाएंगे पहले इसके रूल के हिसाब से। तो सबसे पहले यू है तो यू के साथ में हैव लगना है, तो have you been taught by teacher, have you been taught by teacher. अब ये तो हो गया कि आपको शिक्षक के द्वारा पढ़ाया गया है, आपको शिक्षक के द्वारा पढ़ाया जा चुका है, पढ़ाया चुक, पढ़ाया गया है, ऐसे sentence आया। इसी sentence में जैसा मैं अभी बताती आ रही हूँ, तो इसी sentence में हम निगेटिव भी बता देते हैं। इसी sentence में निगेटिव के लिए आप क्या करेंगे, निगेटिव के लिए यहाँ पे यदि आना है आपको तो यहाँ पे आने के लिए आपको यहाँ सब्जेक्ट के आगे नॉट फिर बीन लगाना है, सब्जेक्ट के आगे नॉट और बीन। इसी प्रकार से हमारे यहाँ भी चल देंगे, यहाँ पे ये देखिएगा, यहाँ पे नॉट लगाएंगे और तो ये इस तरह से हैज have फिर सब्जेक्ट, फिर हम नॉट लगाएंगे, फिर बीन। यहाँ पे ये समझ में आ गया होगा आपको। अब एक sentence उसी sentence में हम ले लेते हैं, तो has teacher not, has teacher not taught you, क्या शिक्षक तुम्हें नहीं पढ़ाए हैं, क्या शिक्षक तुम्हें नहीं पढ़ाए हैं। तो इसका जब हम passive बनाएंगे कि क्या तुम शिक्षक के द्वारा नहीं पढ़ाए गए हो, क्या तुम शिक्षक के द्वारा नहीं पढ़ाए गए हो, तो have you, have you not been taught by teacher, have you not Been taught by teacher. तो अब आपको ये sentence भी और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का interrogativeSentence, इसके interrogative समझ में आ गया होगा। देखिए अभी हम ये बता रहे हैं सिंपल, जिसमें बाई और एन में आंसर प्राप्त होता है हमें। अभी डब्ल्यू एच का अलग रूल है, उसका अलग से ही चलता है, वो मैं आपको नेक्स्ट सेशन में ज़रूर बताऊंगी। तो ये देखते रहिए। तो चलते हैं हम आगे नेक्स्ट sentence को बताने। नेक्स्ट बहुत ही जल्दी हो जाना है आपको, बहुत ही सरल शब्दों में समझा दूंगी। इतना यदि आप समझ गए होंगे तो नेक्स्ट भी आपको समझ में आ जाना है। तो आज आपके सामने प्रस्तुत है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। अब पास्ट इंडेफिनिट टेंस के हम पढ़ेंगे। पास्ट इंडेफिनिट टेंस का active जो होता है, active voice interrogative sentence के लिए, तो उसमें ऑक्सिलरी वर्ब्स did लगता है। डिड लगता है, आप जानते हैं। अब passive में क्या लगता है, passive में चेंज हो जाना उसके नेक्स्ट आगे का, तो वाज और वर का यूज किया जाता है। वाज और वर का यूज किया जाता है। तो एक sentence देखेंगे पहले active का, एक sentence active का देखेंगे तो जब active का sentence होगा वो क्या है कि did you read books, did you read books, क्या आप पुस्तक पढ़ते थे, क्या आप पुस्तक पढ़ते थे। इसको बनाना passive में, क्या आपके द्वारा पुस्तकें पढ़ी गई हैं, पढ़ी गई थी, क्या आपके द्वारा पुस्तकें पढ़ी जाती थी, क्या आपके द्वारा पुस्तकें पढ़ी जाती थी। इसका हिंदी हुआ। अब इसका हम ट्रांसलेशन करेंगे तो कैसे करेंगे, जब इसका active हमको बन रहा है तो passive का रूल पढ़ करके। यदि passive का हमें रूल आ रहा है, इसका कॉन्सेप्ट हम जानते हैं कि क्या लगाया जाता है, क्या बदला जाता है, क्या उलट पलट किया जाता है, हमें अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। तो सब, सबसे पहले स्ट्रक्चर देख लेंगे। स्ट्रक्चर के लिए वॉज वर को जैसा हम कई बार बताएं पहले लगाएंगे, फिर बाकी का रूल सेम है, बाकी का रूल सेम है जैसा मैं बताती आ रही हूँ, जैसा मैं बताती आ रही हूँ, कुछ भी ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं, वही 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 चीज़ बार बार रटने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है। तो स्ट्रक्चर हुआ हमारा। अब हम इसका passive बना देते हैं। तो passive आप भी वही जानते हैं कि जो हमारा ऑब्जेक्ट होगा उसका सब्जेक्ट बनाएंगे according to subject, new subject. तो सब्जेक्ट हमारा ये प्लूरल फॉर्म में है तो वर लग गया है, तो वर बुक्स रेड बाय, अब यहाँ read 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 read, spelling वही होती है, उसके प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। रीड रीड का रेड, तो यहाँ पे आना है आपको were books read by you, Were books read by you. तो ये समझ में आ गया। जैसा मैं पूरे के पूरे बताती आ रही हूँ, इसमें भी इसका नेगेटिव अप्लाई करना है। तो नेगेटिव के लिए कुछ नहीं करना आपको। डिड यू नॉट आपके सब्जेक्ट में जो है, ये जो हमारा active है, यहाँ पे भी नॉट आ जाएगा। Did you not read books, did you not read books, read books. तो अब यहाँ इसके स्ट्रक्चर में इसके पहले नॉट लगा देंगे, मेन वर्ब के पहले नॉट लग जाना है, जो मेन वर्ब है उसके पहले नॉट लग जाना है। बस वाज वर ऑब्जेक्ट यहीं इतना देखना है आपको, बाकी तो वही है। अब यहाँ पे वर बुक्स यहाँ पे लगा देना है not, were books not read by you, were books not read by you. तो इस तरह से आपका पास्ट इंडिफिनिट टेंस भी समझ में आ गया होगा। मुझे पूरा विश्वास है कि आप यदि ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ गया। तो हम चलते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस के लिए, पास्ट कॉन्टिन्यूअस भी देख लेंगे। चलिए चलते हैं अब आगे। नेक्स्ट हमारा sentence past continuous tense. Past continuous tense video थोड़ा सा लंबा हो रहा है, बट यदि कोई भी कॉन्सेप्ट हमको क्लियर करना होता है तो मैं तो बहुत ही सरल तरीके से बहुत जल्दी बताने का प्रयास कर रही हूँ। यदि एजुकेशन चैनल है, एजुकेशन हमको लेना है तो थोड़ा बहुत तो टाइम स्पेंड करना है, इसलिए आपको बिल्कुल भी बिल्कुल भी घबराना नहीं है, पढ़ते चलना है और वीडियो अंत तक जरूर देखिए, कुछ न कुछ तो नया सीखेंगे ही। तो अब चल रहे हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस में। पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस की पहचान भी आप जानते हैं। उसके active में जो है तो वाज और वर, active में वाज वर sentence के प्रारंभ में लगता है, वाज वर sentence के प्रारंभ में लगता है और फिर मेन वर्ब का आईएनजी फॉर्म, मेन वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगाया जाता है। तो जब इसका हम पैसिव बनाएंगे तो वाज वर फिर सब्जेक्ट और प्लस बीइंग यूज करेंगे। यदि आपको इतना समझ में आ गया है तो बाकी ये चीज़, ये स्ट्रक्चर जो मैं बनाती आ रही हूँ तो वो शुरू से दे रही हूँ, अफर्मेटिव में भी दिया, active passive समझाया उसमें भी दिया है ना, तो ये समझ में आ गया होगा। तो सिर्फ आपको देखने की इतनी ज़रूरत है। यदि आपने इतना देख लिया कि इसमें हमको क्या लगाना, वॉज वर प्लस सब्जेक्ट में ING form, was were subject के बिगिनिंग में लगाएंगे, सब्जेक्ट जब हम sentence प्रारंभ करेंगे sentence के बिगिनिंग में ही लगाएंगे। तो एक sentence अब देखेंगे, sentence देखेंगे, इसका एग्जाम्पल देख के चलेंगे तो समझ में आएगा। Was I teaching you, was I teaching you, क्या मैं आपको पढ़ा रही थी, क्या मैं आपको पढ़ा रही थी। तो अब स्ट्रक्चर भी समझ में आ गया अकॉर्डिंग दिस। तो अब आगे चलते हैं, इसका पैसिव कैसे बनेगा। इसका पैसिव बनाने के लिए वही रूल जो हम बताते आ रहे हैं, sentence देखना है आपको, रूल सेम है, चेंज क्या होता है, सिर्फ वाई, सिर्फ आपका एक्सिलरी वर्ब चेंज हो रहा है और उसका तो उसका कॉन्सेप्ट चेंज होता है, यानी कि was were object to subject फिर बीइंग, इतना देखने की ज़रूरत होती है। ये चीज़ तो सब में आ रहा है, ये चीज़ सभी में आ रहा है, तो देखना आपको इतना, इतना यदि समझ में आ गया है कि कैसे लगाना है इतना, तो आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली।
तो अब इसी का हम आ, इसी का जो है active है, इसका passive बनाते हैं। तो यू को हमने सब्जेक्ट लिया यहाँ पे, तो यू के अकॉर्डिंग हमने लगाया were, were you being taught by me, were you being taught by me. ये चीज़ आ गया, अब आपको ये भी समझ में आ गया होगा। तो अब इसकी passive कैसे परिवर्तित की गई, ये अच्छी तरह से आ गया आपको समझ में। अब इसी में हम बता देते हैं INTERROGATIVE का, जैसे बताते आ रहे हैं। तो INTERROGATIVE के लिए भी आपको क्या करना है कि यहाँ पे अब आप, आपको यहाँ पे सब्जेक्ट और बीइंग के बीच में नॉट लगा देना, किसमें, passive में, passive में लगाना है। तो passive के लिए यहाँ पे ये स्थान बचा हुआ है, यहाँ पे आपने लगाया नॉट। तो आप ध्यान देंगे कि was were object to subject not plus being, not plus being, ये passive का हमारा हो गया स्ट्रक्चर। अब यही active का जो sentence है, was I not, was I not teaching you, was I not teaching you, इसका passive बनाना। तो इसका जब passive बनाएंगे तो were you not, were you not being taught by me, were you not being taught by me. अब ये आपको भी अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो चलते हैं आगे हम पास्ट परफेक्ट टेंस में। जल्दी जल्दी आ रहे हैं, बहुत ही जल्दी बताने का भी प्रयास कर रहे हैं, आपको समझ में बहुत जल्दी आ जाएगा। तो पास्ट परफेक्ट में चलते हैं अब, बहुत ही सिंपल है, पास्ट हैं आगे।
आइए चलते हैं आगे।
पास्ट परफेक्ट टेंस में पास्ट परफेक्ट टेंस का आ, का जो active sentence होता है उसमें आप जानते हैं कि ऑक्सिलरी वर्ब से हैड लगता है और मेन वर्ब का third form. It is very simple, क्योंकि इसमें हमें सब कुछ पका पकाया मिल जाता है, कुछ भी अलग से लेने की जरूरत नहीं होती है। एक्स्ट्रा यदि लगता है तो ओनली बीन, एक्स्ट्रा यदि लगता है तो ओनली बीन। तो जैसे सब हैड, हैड, हैड ऑलरेडी लगा हुआ है, हेड भी लगा है इसमें, अब इसमें भी हेड लगाया और बीन, इन दोनों के बीच में हमने सब्जेक्ट रख दिया। सबसे सिंपल है passive बनाने के लिए। तो जब passive बनाएंगे तो आप स्ट्रक्चर देख लेंगे। तो स्ट्रक्चर में आपने देखा हैड ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट और बीन, यदि इतना बना, इतना ध्यान दे लिया, यहाँ भी ध्यान दे लीजिए। तो एक sentence लेते हैं, sentence चलते हैं हम, had they watched cinema, had they watched cinema, इसका हमें बनाना है passive. जब इसका passive बनाना है तो कैसे बनाना है, वही जैसा रूल है कि हमने सिनेमा को सब्जेक्ट बनाया तो उसके अकॉर्डिंग हैड ऑलरेडी लगाया, और हैड ही कोई चेंजिंग करना नहीं इसमें। Had cinema been watched by them, यानी कि यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ कर देना है, यहीं से सब कुछ लेना है, यहीं से सब कुछ लेना है, ये दिमाग में बैठा लेना है। तो एक बार और देख लेंगे, had cinema been watched by they का देम, ठीक। अब इसी का निगेटिव बनाने के लिए, INTERROGATIVE के लिए, INTERROGATIVE में आपका आ गया यहाँ पे, तो INTERROGATIVE के लिए यहाँ बीन को आगे भगा देंगे, नॉट लगा दिया और बीन को भगा दिया थोड़ा सा आगे, ये बीन हो गया। अब इसी तरह से हमारा इसी sentence में जब sentence है तो हैड दे नॉट, आप जानते हैं हम इसका तो बहुत अच्छी तरह से वीडियो बना के डाले हुए पढ़ा चुके हैं। हैड ऑब्जेक्ट, फिर यहाँ पे बीन के बीच में यहाँ हमें लगा देना है नॉट, यहाँ लगा दिया तो यहाँ तो समझ में आ जाना चाहिए, बहुत ज़्यादा इशू नहीं है इसमें। यहाँ यदि लगाया है तो आपका स्ट्रक्चर भी समझ में आ जाना चाहिए। आपको समझना तो इतने से है, मेन पॉइंट, मेन यदि समझने की चीज़ है तो सिर्फ ये होती है। ये तो मैं सरलीकरण के लिए आपके लिए अलग से बना देती हूँ ताकि आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अब इसका हमें passive बनाना है तो had cinema not, had cinema not been watched by them. इस तरह से आपको ये भी समझ में आ गया, यानी कि हम एक साथ चल रहे हैं, एक साथ दो दो रूल बता रहे हैं, INTERROGATIVE और INTERRONEGATIVE का, INTERROGATIVE और INTERRONEGATIVE का, तो आपका दो दो रूल एक साथ समझ में आ रहा है और ये भी बन जाना चाहिए। तो आगे चलते हैं फ्यूचर टेंस की ओर। फ्यूचर बस थोड़ा सा बचा हुआ है, फ्यूचर की ओर चलते हैं हम। तो देखिए आपका आ गया future indefinite tense. Future indefinite tense, future indefinite tense में हम जब INTERROGATIVE sentence बनाते हैं तो विल और शैल को sentence के बिगिनिंग में यूज करते हैं। तो सेम इसी तरह से जब हम passive बनाएँगे तो इसमें will be और शैल बी, will be और शैल बी यूज करेंगे, बट कहाँ, यानी कि शैल और बी के बीच में फिर सब्जेक्ट आ जाता है। विल और शैल के बीच में सब्जेक्ट आ जाएगा, सिर्फ इतना ही passive में चेंजिंग होना है। तो हम पहले कई बार बताते रहे हैं कि आपको देखना यहाँ से है। ये देखिए, और स्ट्रक्चर सेम सेम है, जि-, जितने, जितने भी स्ट्रक्चर आए हैं सेम सेम आपके स्ट्रक्चर है, कोई भी चेंजिंग नहीं है, सिर्फ चेंज होता है। तो ये तो अब एक sentence देखेंगे, will he sing a song, will he sing a song. अब इसका passive बनाने के लिए क्या करेंगे, जैसा करते आए हैं कि अ सॉन्ग, तो अ सॉन्ग है एक्सिलरी वर्ब के जैसे लगाएँगे, हालाँकि आई और वी के अलावा सभी सब्जेक्ट्स जो होते हैं will he लगाया जाता है, चाहे वो सिंगुलर फॉर्म में हो या प्लूरल फॉर्म में, किसमें, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में। तो सॉन्ग है तो यहाँ पे विल लगा है, तो will a song be sung by him, sung, sing a sung, sing sang sung, sing sang sung, S U N G, ये ध्यान देंगे आप, मिस नहीं करेंगे। तो will song be sung by him, ये हुआ आपका INTERROGATIVE sentence. अब इसी में निगेटिव बनाने के लिए तो जैसा सब में करते आ रहे हैं तो इसको भी निगेटिव बना देते हैं। तो निगेटिव के लिए इसमें भी थोड़ा सा वही चीज यूज करेंगे। अब ध्यान दे लेंगे, will shall plus subject not और बी लगा देंगे, बी लगाएँगे तो यहाँ पे will he not.
Will he not sing a song, will he not sing a song. अभी तो देखिए हम ये सिंपल रूल बता रहे हैं, फिर ऐसे sentences भी आते हैं कि रहेगा वो सिंपल में और आपको अप्लाई मांग लेता है कि passive चेंज करना है, पर आपको interrogative की passive चेंज करना है। ये आगे जाकर के एरर वगैरह में बहुत आपको मिलेंगे, तो वो भी फिर आगे के सेशन में बताए जाएँगे। अभी तो सिंपल ही पहले जानिए, इसके रूल, इसके कॉन्सेप्ट ही जान, जानते रहेंगे। तो will shall, will shall, फिर ऑब्जेक्ट आया और ऑब्जेक्ट टू सब्जेक्ट हमने बनाया और यहाँ पे हमारा आ गया नॉट, यहाँ पे नॉट लगा दिया। जब नॉट लग गया यानी कि आप ये देख रहे हैं, ये चीज़ आप यदि देख रहे हैं तो ये समझ में आ गया होगा। तो will a song, will a song not be sung by him, sung by him, will a song not be sung by him, इसका निगेटिव भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब चलते हैं future perfect tense, it is last sentence of this session. इस सेशन का आपका लास्ट है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको जरूर पढ़ते रहिएगा। तो चलते हैं आगे, फ्यूचर परफेक्ट टेंस देखेंगे। फ्यूचर परफेक्ट टेंस के active में, interrogative sentence के active में will will have और शैल have, इनका यूज किया जाता है। विल और शैल यानी कि इसमें भी यहाँ पे सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट होता है यहाँ भी। लेकिन जब हम passive बनाएँगे तो passive में क्या करेंगे कि have been और शैल और विल के बीच में सब्जेक्ट लगाएँगे, के बीच में सब्जेक्ट लगाएँगे। और जब हम टेंस पढ़ाए थे तो टेंस के interrogative में यहाँ भी बताएँगे कि ये हैव लगाया गया है, बट जब हम इसका, अ, सरलीकरण करते हैं और इसका, अ, interrogative में आते हैं तो शैल और हैव के बीच में वहाँ भी सब्जेक्ट लगता ही है। सेम सेम यही है, जो उसके नियरेस्ट सब्जेक्ट होता है, जो नियरेस्ट ऑक्सिलरी वर्ब्स होता है उसी के साथ में सब्जेक्ट या नॉट का अप्लाई किया जाता है। देखेंगे तो या अब यहाँ आपको क्या देखना है, will shall subject फिर have been. यहाँ पे विशेष ध्यान देना, ये चीज देखते चलना है आपको, ये देखना है। अब हम चलते हैं active का sentence ले लेते हैं। Will Krishna have played on flute, will Krishna played have played on flute. भगवान कृष्ण, भगवान कृष्ण क्या बंसी बजाएँगे, बजा चुके होंगे? भगवान कृष्ण क्या बंसी बजा चुके होंगे? तो इसमें इसका जब हम passive में परिवर्तित करेंगे तो ये तो चीज़ हम आपको बता रहे हैं कि आपको ध्यान इतना देना है, बाकी सभी में यही चीज़ है। बट पॉज करके आप लिख जरूर लीजिएगा, पॉज करके ये पूरा का पूरा चीज़ जब आप लिख लेंगे तो आपके सारे के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएँगे। क्योंकि तुरंत समझाने में और पढ़ने में व्यक्ति समझ जरूर जाता है, फिर बाद में वो भूल जाता है। यदि आपका एक रिकॉर्ड कंप्लीट रहता है, रिकॉर्ड बन गया, आपका रिटर्न कंप्लीट है, तो आपको कहीं भी कभी भी उठा के पलट के देख लिया, भूलना बिल्कुल नहीं होगा।
तो अब हमारा ये चलते हैं सेम उसी के जैसे। तो will flute have been played on by Krishna, will flute have been played on, played on by Krishna institute को बजाने के लिए प्ले का प्रयोग किया जाता है। प्ले ऑन का तबला हुआ, हारमोनियम हुआ और बांसुरी हो गई, ये सारी जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं इनको बजाने के लिए जितने भी हैं इनको प्ले ऑन का यूज किया जाता है। तो देखेंगे आप, देख लिया है। अब इसी sentence में हम आपको बता देते हैं पिछले की भांति जो भी बताते आ रहे हैं निगेटिव sentence. तो निगेटिव में आपको क्या करना, नियरेस्ट, नियरेस्ट जो है तो आपको क्या करना है, ये नियरेस्ट हैव के बीच में आपको यहाँ पे नॉट लगा देना है। सब्जेक्ट और हैव बीन के बीच में नॉट लगाना है। तो विल शैल सब्जेक्ट फिर यहाँ हैव के बीच में आ रहा है, यहाँ पे हमने नॉट लगा दिया। इसी प्रकार से will Krishna not have played on flute, will Krishna not, not ये ध्यान दे लेंगे, will Krishna not have played on flute, तो इसका passive होगा will flute not have been played on by Krishna, played on by Krishna. इस तरह से आपके एट टेंसेस की passive voice वो भी निगेटिव sentence का कंप्लीट होता है इस सेशन में। और आपको अच्छी तरह से समझने के लिए अंत तक हमारे साथ तो बने ही रहना होगा। For watching this video, thanks, thanks a lot.